आपकी भी कुंडली में अगर कोई भी ग्रह अपने भाव से दूसरे घर में कोई ग्रह गया है तो इसका अर्थ होता है कि वो व्यक्ति उस ग्रह का संपूर्ण फल प्राप्त करेगा धन कमाने के मामले में। इसका अर्थ है कि व्यक्ति अपने जीवन में चाहे कुछ भी कर ले, धर्म को छोड़ेगा नहीं और धर्म से जोड़ करके, नियमबद्ध होकर के, सूचीबद्ध तरीके से अपने जीवन की नैया को पार करता है और अच्छे तरीके से धन कमाता है, गलत जगह से धन नहीं कमाता। प्रिय दर्शकों नमस्कार, एक बार फिर से उपस्थित हूं आप सबके सामने शनिवार के कार्यक्रम में विश्लेषण जन्म कुंडली का इस कार्यक्रम के दूसरे हिस्से के साथ। मैंने जो सुबह कार्यक्रम बनाया था वो थोड़ा छोटा बनाया था, आ, पर मुझे खुद भी अच्छा नहीं लगता कि मैं कुंडली पे पूरा समय ना दूं। मुझे जो फोन पे बात करता है मुझसे, मैं उसे भी पूरा टाइम देता हूं, उसकी पूरी बात सुनता हूं, बहुत कम बोलता हूं और उसके समाधान पे विचार करता हूं। ठीक यही बात हमेशा ही प्रत्येक व्यक्ति को रखना चाहिए। ये एक अच्छी बात है जो अगर आपके पास है तो ये इसे सद्गुण ही कहते हैं। इनकी कुंडली पे अगर लग्न कुंडली पे बात करें तो सूर्य और चंद्रमा एक साथ बैठे हैं द्वितीय भाव में, जो मूलतया स्वभाव का भाव होता है। और जब जन्म कुंडली के किसी भी भाव में, ध्यान से समझिए मेरी तरफ देखें, जन्म कुंडली के किसी भी भाव में सूर्य और चंद्रमा जब एक साथ बैठ जाते हैं तो उस व्यक्ति को परदेशवासी बना देते हैं। वो परदेश रहने वाला होता है। थोड़ा कलह उसके दाम्पत्य में होता है, संबंधों में होता है, कटुतापूर्ण वो कई बार रूखा बोल जाता है, पर इतनी बात पक्की है कि कलह प्रिय भले है, भले अपने जन्म स्थान से दूर है, पर धनवान खूब होता है। मतलब उसको कभी भी अपने किसी भी कार्य को करने के लिए किसी के पास जाना नहीं पड़ता है। मतलब हाथ पसारने वाली कुंडली नहीं है ये। राहु और बुध में जो डिग्री का अंतर है वो काफी कम है, मतलब 6 डिग्री के राहु और 8 डिग्री के बुध। ये कई बार व्यक्ति को बहुत ही ज्यादा आ, एक अलग तरीके से परसेप्शन बनाने वाला बना देते हैं। किसी भी बात की गहराई तक जाना, उसे समझना और उस पर चिंतन करके तब उसके परिणाम की प्राप्ति के लिए अग्रसर होना। एक बड़ी अद्भुत बात है, जो व्यक्ति साधक होता है, जैसे ये कुंडली साधक वाली है, क्योंकि मंगल जब लग्न को देखते हैं तो व्यक्ति को अब उद्यम करने वाला बना देते हैं, उद्यमी होता है और वो आसानी से तब तक किसी भी बात को नहीं छोड़ता है जब तक उससे वो समझ ले कि नहीं ऐसे कुछ होने वाला नहीं है। लेकिन वो हर एक चीज में, हर एक विषय में अवसर की तलाश में रहता है। तो मैं क्या कह रहा था कि जो व्यक्ति साधक होता है, जो साधक श्रेणी के लोग होते हैं, वो अपने मन के अंदर उठ रहे माया और मोह में लिप्त नहीं होते।
और ये स्थिति इनकी कुंडली में ऐसी है, मतलब उनके पास चाहे जो कुछ रहे और चाहे जो कुछ ना रहे, वो बहुत ज्यादा दिन तक उसके फेर में पड़ने वाला नहीं होता। ये दोनों बातें मैंने एक साथ कही हैं। एक कि वो तब तक किसी भी चीज को नहीं छोड़ता है जब तक उसे पूर्णतया विश्वास ना हो जाए कि नहीं इसमें मेरा कुछ होने वाला नहीं है। लेकिन संबंधों को लेकर के वो बहुत ज्यादा मतलब कसा हुआ सा नहीं होता है। ठीक है, कोई बात नहीं, वो टिका है तो टिका है, कोई है तो ठीक है, नहीं है तो भी ठीक है, वो आगे बढ़ जाता है, मतलब मूव ऑन कर जाता है। ये बड़ी अद्भुत बात है। अगर जन्म कुंडली में गुरु कुंभ राशि के बारहवें हैं और चंद्रमा और सूर्य उनसे तीसरे हैं, इसका अर्थ होगा कि व्यक्ति महत्वाकांक्षी है और प्राप्त करने में अग्रसर है। वो किसी भी चीज से वैज्ञानिक धरातल से जुड़ा होता है और चीजों को प्राप्त करने की बड़ी मशक्कत भी करता है। जब तक उसे कोई भी चीज प्राप्त नहीं हो जाती तब तक वो कंडीशन पे काम करता रहता है। कभी भी धन की हानि नहीं होती, उसका धन गलत जगह पे खर्च नहीं होता और व्यवस्था बनाए रखने में वो काफी सुचारू ढंग से काम करता है। व्यवस्थापक की भांति निर्णय लेने वाला होता है, कहां क्या गड़बड़ी है, और उसकी आंतरिक जो सूझबूझ होती है वो बड़ी अद्भुत तरीके से होती है। सलीके से कोई भी काम करता है, एक के बाद एक पीरियोडिकली वो लक्ष्य का निर्धारण करता है। और ये सबसे अच्छे जीवन के स्तर की बात होती है कि आप एक ही बार ऊंचे लक्ष्य का निर्धारण ना करें, छोटे-छोटे लक्ष्यों में अपने जीवन को बदलें और उसे टारगेट बनाएं और फिर उसे अचीव करें, और फिर जैसे-जैसे आगे बढ़ता रहे वैसे-वैसे वो लक्ष्यों का निर्धारण करता रहे। जैसे मैट्रिक में है तो लक्ष्य बना लिया कि मुझे आईएएस बनना है, तो पहले मैट्रिक को सबसे पहले रखा क्योंकि यहाँ पे अंक आने आवश्यक हैं, इंटर में आने की आवश्यकता है, फिर ग्रेजुएशन में, फिर ऐसे करके मतलब आप अपने लक्ष्यों का निर्धारण कैसे करते हैं, ये बड़ी अहम बात होती है। तो यहाँ पे अगर गुरु बारहवें हैं तो उसको सबसे ज्यादा अच्छी बात यह होगी कि उसको उसका धन उसके पास पता है कि मुझे कहाँ खर्च करना है, और उससे भी ज्यादा अच्छी बात होती है कि वो किसी भी चीज को सिस्टमेटिक ढंग से करना चाहता है। उसका मन शांत है, अपवित्र नहीं है और कुशाग्र बुद्धि का है। जन्म कुंडली के धन भाव में बुध चतुर्थेश होकर के बैठे हैं और दशमांशा कुंडली में बुध अपनी राशि के बैठे हैं, और यहां वो जिस भाव में बैठे हैं उस भाव का अधिपति उनसे पांच घर आगे मंगल और बुध का संबंध नवम पंचम का बड़ा अच्छा माना जाता है, जो व्यक्ति को क्रिएटिव बनाता है और उसको बहुत सारी चीजें करने का अवसर भी जीवन देती है। जैसे वो इनके ही जीवन को देखें तो इन्होंने आर्मी ज्वाइन किया, यूएस आर्मी ज्वाइन की, उसके बाद फिर अपना कारोबार किया, डॉक्टरेट की उपाधि के लिए आगे बढ़ रहे हैं, ग्रेजुएशन डबल ग्रेजुएशन के बाद डबल मास्टर किया। तो ये जो इतना सारा अवसर है वो व्यक्ति को कहां से मिला और व्यक्ति विदेश क्यों गया? क्योंकि जन्म कुंडली में लग्नेश बाहर थे और सूर्य चंद्रमा एक साथ थे। तो ये जो इतना सारा जो एक पूरा बन जाता है मैकेनिज्म, वो कुंडली को बहुत ही ज्यादा टारगेटेड बनाता है और बहुत अच्छा बनाता है।
शुक्र का तीसरे भाव में जाना मैंने लग्न कुंडली के विश्लेषण में भी बहुत अच्छा नहीं कहा था और वो ठीक भी नहीं है, क्योंकि शुभ ग्रह का तीसरे भाव में बैठना उतना अच्छा नहीं होता। लेकिन फिर भी उनकी जो दृष्टि पड़ रही है नवम भाव पे, वो ज्यादा अच्छी होगी। इस भाव से द्वितीय में गए हैं मंगल, मतलब किसी भी भाव का अधिपति अगर अपने घर से दूसरे घर में जाए तो वो धन योग लगा देता है। आपकी भी कुंडली में अगर कोई भी ग्रह अपने भाव से दूसरे घर में कोई ग्रह गया है तो इसका अर्थ होता है कि वो व्यक्ति उस ग्रह का संपूर्ण फल प्राप्त करेगा धन कमाने के मामले में। इसका अर्थ है कि व्यक्ति अपने जीवन में चाहे कुछ भी कर ले, धर्म को छोड़ेगा नहीं और धर्म से जोड़ करके नियमबद्ध होकर के सूचीबद्ध तरीके से अपने जीवन की नैया को पार करता है और अच्छे तरीके से धन कमाता है, गलत जगह से धन नहीं कमाता। हालांकि यहां शुभ ग्रह की राशि बनी और वो ग्रह एकादशवें भाव, दसवें भाव के अधिपति होकर के बारहवें भाव में बैठे। हमें इसका भी ख्याल रखना होगा कि सत्य और असत्य के बीच का भेद हमें आसानी से पता चलता रहे। मंगल दशम स्थान में बैठ करके लग्न को देखेंगे तो बलवान हो जाएंगे और वो व्यक्ति को पराक्रमी बनाने के साथ साथ जिद्दी बनाते हैं और जल्दबाजी में निर्णय लेने वाला भी बना देते हैं। अब आपको मैं इनकी कुंडली पे और आगे लेके आता हूं। ये कुंडली दशम स्थान में मंगल को लेके बैठी है, जो मित्र की राशि में बैठे हैं। चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं, मेष राशि के अधिपति, उनसे पांच घर आगे मित्र की राशि में। राशि का अधिपति राशि से नौ घर आगे बैठा। ये चंद्रमा को भी बल देगा और लग्न को भी बल देगा, क्योंकि एकमात्र ग्रह अगर मंगल दिग्बली हैं तो इस कुंडली के भाग्येश बलवान हैं। और एक सिद्धांत है कि अगर चंद्रमा जिस राशि में बैठे हो, अगर उस भाव का अधिपति या तो केंद्र में या तो शुभ ग्रह की राशि में बैठा हो, तो व्यक्ति बहुत ही ज्यादा गुणी, धनी, सामाजिक, प्रबुद्ध और बुद्धिमान होता है। ये दोनों ही सिद्धांत इनकी कुंडली में लागू हो रहे हैं। राशि के अधिपति शुभ ग्रह की राशि में और केंद्र में भी हैं। अगर आपकी कुंडली में भी चंद्रमा की स्थिति ऐसी बन रही है तो यकीनन ये ग्रह आपको दोनों ही का साथ मिलता है। एक और भी बड़ी अद्भुत बात, मीन लग्न की कुंडली लग्न में नवांश भी मीन लग्न का बनता है। ये कुंडली को प्रोफेशनलिज्म देता है और ये इतना ज्यादा करियर को आगे ले जाने वाला होता है। हालांकि इसका एक नेगेटिव पक्ष है जो ग्रंथ कहता है कि जिस व्यक्ति की कुंडली का लग्न अपने प्रथम नवमांश का बना हो, मतलब ये एक ही नवांश की कुंडली है, तो व्यक्ति कई बार कुलद्रोही होता है, उसके संपर्क लोगों से अच्छे नहीं रहते, वो प्रायः शत्रु को मित्र बनाता है। और इतना ही नहीं, वो इतना ज्यादा प्रोफेशनल होता है कि उसके पर्सनल संबंध दोयम दर्जे के हो जाते हैं। मतलब वर्गोत्तम लग्न की कुंडलियों में प्रोफेशनलिज्म बहुत अच्छा होता है, प्रोफेशनली वो कुंडली बहुत अच्छी ग्रोथ करती है, वक्त से पहले ही उनके पास सारी चीजें इकट्ठा हो जाती हैं। लेकिन जब वो एक समय पे आते हैं तो उनको उनके पास लोगों का साथ नहीं मिलता। ये इनकी कुंडली में ग्रंथ के हिसाब से मैंने ये फलादेश किया है कि वर्गोत्तम लग्न की कुंडलियों में प्रायः इस बात की कमी होती है जहां उनके लोग वक्त पड़ने पे उनके साथ नहीं होते, या कई बार वो आ, समाज में उस तरीके का परचम नहीं लहरा, लहरा पाता है जितनी उसको आवश्यकता होती है। मतलब वर्गोत्तम लग्न की कुंडली में मैंने ये बात बहुत पहले भी कार्यक्रम में कही थी कि मैंने जितनी वर्गोत्तम लग्न की कुंडली देखी है उसको आवश्यकता से अधिक प्राप्त करते देखा है और निश्चित रूप से उसको सफल होने से कोई रोकता नहीं है, पर वो कुंडली अपने चार दीवारी के अंदर वाले जीवन में कमजोर मालूम पड़ जाती है। हो सकता है उसके बाहर के लोग उसके बड़े अच्छे हों, पर जब उनकी आवश्यकता उनके लिए हो जाती है, उस व्यक्ति के लिए हो जाती है, तब वो गड़बड़ी होती है। मतलब हमें इस बात का ध्यान निश्चित रूप से रखना होगा। यहां पे मैंने ये आपको दो तीन सूत्र बता दिए। अब दशमांशा कुंडली में शुक्र के साथ मंगल का बैठना व्यक्ति को कई कारोबार में लेन रहने वाला, कई जगह से धन देने वाला और अपनी आवश्यकता की पूर्ति स्वयं के कारोबार से करने वाला भी होता है। द्वितीय भाव में गुरु का शुभ ग्रह की राशि में बैठना, वो भाव अच्छा है, इस वजह से ये कुंडली धनवान बनी रहेगी। चतुर्थ स्थान में शनि बैठे हैं, कारोबार को लेकर के असमंजस भी प्राय बना रहता है और वो कई जगह से धन कमाना चाहता है। उस, उस उसकी महत्वाकांक्षा उसके आड़े आती है और वो उस चीज को पूरा करने की पुरजोर कोशिश भी करता है। दशमांशा कुंडली के पंचम भाव में सूर्य और चंद्रमा का एक साथ बैठना और धन भाव में पंचमेश का बैठना व्यक्ति को धनवान और गुणी बनाएगा। लेकिन एक बात है कि गुरु का इस भाव में, इस कुंडली में लग्नेश होकर के बारहवें जाना, यहां मित्र की राशि में बैठना और यहां पे जन्म कुंडली में बहुत अच्छा नहीं बैठना, पर धन भाव के अधिपति लाभ में तो व्यक्ति के पास धन लगाने के लिए है और वो चाहे तो व्यापार पार्टनरशिप में भी कर सकता है। अपनी नौकरी को और भी ज्यादा ठीक रखने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ प्रतिदिन तीन बार, अगर हो सके तो इस कुंडली के लिए मंगल चूंकि भाग्य और धन के अधिपति होते हैं तो मूंगा धारण कर सकते हैं। अगर क्रोध ज्यादा ना आता हो तो इस कुंडली के लिए मूंगा और पुखराज सबसे उत्तम ग्रंथ रत्न में से एक होगा, क्योंकि यहां भी ठीक है और यहां भी मैं उन्हें ठीक ठाक समझ रहा हूं। कम से कम आप सूर्य का प्रभाव पंचम भाव में है, व्यक्ति अपने बल से, मेहनत से यश, कीर्ति, मान सम्मान वगैरह प्राप्त कर लेता है, उसमें कोई गड़बड़ी नहीं है। इस कुंडली के लिए गुरु, मंगल, सूर्य और उसके बाद चंद्रमा की दशा धन के लिए, संबंधों के लिए बहुत अच्छी रहेगी। इसके साथ साथ चतुर्थ स्थान में जो यहाँ शनि बैठे हैं वो व्यक्ति को कारोबार कमजोर करवाते हैं और कई बार व्यक्ति के पार्टनरशिप से नुकसान होता है, क्योंकि यहाँ पार्टनर भाव के अधिपति ही चतुर्थ भाव में बैठ करके मानसिक उद्विग्नता देते हैं। यहाँ बुध बढ़िया है, शुक्र बढ़िया है, राहु अच्छे हैं, गुरु अच्छे हैं। इस वजह से कुंडली में आप अगर अपने दाम्पत्य को फिर से रिवाइव करना चाहते हैं या उसको पटरी पे लाना चाहते हैं तो निसंदेह ये होगा। लेकिन अभी आपकी कुंडली में 2026 तक जबरदस्त धन कमाने का योग बना है, खूब धन कमाइए। सूर्य की दशा में पेट में परेशानी होगी, चंद्रमा की दशा में मारक ग्रह की दशा तो नहीं रहेगी, पर फिर भी उस समय मानसिक अशांति का दौर नहीं रहता है। हालाँकि राहु में मंगल जब आएँगे तो थोड़ा बहुत मूत्र रोग होता है, परेशानी होती है, अपच, एसिडिटी, कब्जियत और कई बार हृदय क्षेत्र हेडेक से, चिंता से युक्त होता है। पर गुरु की दशा इस कुंडली के लिए बहुत अच्छी है, घबराना नहीं है। एक बात और बता दूँ, इस कुंडली में बुध राहु यहाँ भी बैठे हैं, बुध राहु यहाँ भी बैठे हैं। दिमाग आपका बहुत प्रखर है, उसका सदुपयोग करिएगा तो निश्चित रूप से आगे जाएँगे। दाम्पत्य ठीक करने के लिए गणेश चतुर्थी का व्रत, गणेश जी के लिए दान, दुर्वा का दान करना चाहिए, गणेश जी को अर्पित करिए। अगर हो सके तो हरा वस्त्र और यज्ञोपवीत भगवान को अर्पित करिए। ग्रंथों का दान, ब्राह्मणों की सेवा, ब्राह्मणों को दान, गाय की सेवा, गाय को दान निश्चित रूप से करिए। ये पक्की बात है। आप चाहे जहाँ भी रहते हो वहाँ से अगर भारत में कोई अच्छी goshala मिल जाए, कोई अच्छा ब्राह्मण दिव्य मिल जाए, उसको प्रत्येक महीने कुछ न कुछ दक्षिणा दिया करिए, बिना ऐसे ही स्वार्थ से मुक्त हुए और परख के, जाँच परख के। तब एक बात और बता दूँ, ये इतनी सारी चीजें इस कुंडली में चतुर्थी का व्रत बहुत अच्छा रहेगा। लाजवर्त भी रत्न अभी आप 2030 तक धारण कर सकते हैं। गुरु की दशा में या अभी भी अगर चाहें तो, हालाँकि अभी राहु की दशा है, थोड़ा रुक करके ही मंगल धारण करिएगा, पर गुरु का रत्न आप अभी भी धारण कर सकते हैं और लाजवर्त अभी भी धारण कर सकते हैं। इस कुंडली में गुरुवार का व्रत बहुत अच्छा रहेगा, चतुर्थी का व्रत बहुत बढ़िया रहेगा, एकादशी का व्रत बहुत बढ़िया रहेगा, पूर्णिमा का व्रत बहुत अच्छा रहेगा। दान आपकी कुंडली में सदैव ही सर्वोत्तम है। इतनी सारी चीजें। बाकी के अन्य वर्ग चार्ट में अगर मैं बता दूँ तो होरा कुंडली के आधार पे जो बात समझ में आ रही है उसके आधार पे शनि और चंद्रमा की दशा बहुत अच्छी जाएगी, कमजोर होने के बावजूद। लेकिन गुरु, मंगल और सूर्य की दशा थोड़ी बहुत डिप्रेसिव जाएगी, परेशान करेगी, लेकिन मन शांत रहेगा। गुरु, मंगल, सूर्य और चंद्रमा की दशा में, शनि की दशा में मन शांत रहेगा, धन आएगा, मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी पड़ती है। पर शुक्र, राहु और केतु के साथ बुध की दशा में टफ टाइम बीतता है, जैसे कि मैंने शुरू में ही कहा था।
इस कुंडली में भाग्य का बल बहुत अच्छा है और ये कुंडली सदैव विदेशवास करेगी और ये कुंडली पराक्रमी है, पर पत्नी के साथ मतभेद इस कुंडली में है। अगर इस कुंडली में बाहर रहना हो, बाहर घर बनाना हो तो गुरु और शुक्र की दशा का इस्तेमाल किया जा सकता है। विदेश में अपना घर निश्चित रूप से इस कुंडली में हो जाएगा। वाहन वगैरह का सुख इस कुंडली में थोड़ा देर से है, पर संपर्क इसका भी ठीक बन रहा है। इस कुंडली में संतान पक्ष निश्चित रूप से बहुत अच्छा है। अपनी संतति को कभी भी अपने से दूर ना करिएगा, सदैव उसको अच्छे संस्कार देकर के अपने पास रखिएगा। इतनी सारी चीजें बता दी मैंने। अष्टक वर्ग की बात अगर करूंगा तो आपकी कुंडली में जो बात अष्टक वर्ग से मुझे समझ में आ रही है और जो बता रहा हूं, अपने व्यवहार को और भी ज्यादा कुशलता से प्रेरित करिए। धन आप बचा नहीं रहे हैं, धन बचाने पे ध्यान दीजिए। अपनी वाणी को और भी ज्यादा प्रगल्भ बनाइए। मेहनत और भी ज्यादा आप कर सकते हैं। आप अपने जन्म स्थान से दूर रहेंगे तो ज्यादा फल होगा। घर में थोड़ी माया ज्यादा लगाइए अगर हो सके तो। इस कुंडली में प्रेम संबंधों में कमजोरी आ रही है, आपको देना ज्यादा होगा प्रेम, मिलेगा थोड़ा कम। इस कुंडली के आधार पे नौकरी ज्यादा अच्छी है या व्यवसाय, तो व्यवसाय ज्यादा अच्छी है नौकरी के बनिस्बत। इस कुंडली में आप अपने समस्याओं को लेकर के कई बार हतप्रभ और चिंता से ग्रसित हो जाते हैं, उसको मत करिए। इस कुंडली को भाग्य को बल देने के लिए हनुमान चालीसा का पाठ, मंदिर का दर्शन और भगवान को लाल पुष्प की माला अर्पित करनी चाहिए। ये कुंडली करियर के हिसाब से कभी भी परेशान नहीं है और ये कुंडली प्राप्त बहुत ज्यादा अच्छा करेगी। अगर अंक जोड़ें तो 26, 21, 32, 35, 27, 32 और 37 जोड़ करके ये अंक बहुत ज्यादा है। इस वजह से ये कुंडली निश्चित रूप से कभी भी परेशान नहीं रहेगी। अभी राहु की दशा है, इस वजह से थोड़ा बहुत मन परेशान है। गुरु की दशा में और भी ज्यादा क्रिएटिविटी बढ़ेगी और मन शांत रहेगा, नौकरी में या व्यापार में अच्छा रहेगा और साथ ही साथ रिसर्च वगैरह भी ठीक है। अष्टम भाव के केतु हैं, पेट का ख्याल सदैव रखिएगा। तब तक के लिए बहुत बहुत नमस्कार।